नमस्कार दोस्तों, लोजिक्स पॉइंपना आपका फिर से एक बार स्वागत है, इस वीडियो में आपको एजिस के सवाल कराऊँगा, आपको आयू के सवाल कराऊँगा, देखिए यह सवाल आपने पहले भी करेंगे, यह रेशियो के सवाल है, लेकिन आपने एक समान के करे होंगे यह आपने दूसरे तरीके से करेंगे, जैसे भी करेंगे आपने, देखिए एक समान के हम सवाल करते हैं, तो काफी देर लग जाती है इस सवाल करने में, तो आपको एक दूसरे तरीके से बताऊँगा, अधिकतर चच्चे को जिंगों पर इसी ट्रिक से सवाल कराते तो चलिए सुरू करते हैं, देखिए, सवाल दे रखा है, 12 पहले राम तता रहिम की आयू का नूपात 2 नूपात 3 था, यदि इनकी वर्तवान आयू का नूपात 5 नूपात 6 हो, तो उनकी वर्तवान आयू का योग क्या होगा है, बिल्लब कि दोनों को यूप निकालना, अब देखिए सवाल करते हैं इसमें दे रखा 12 पहले राम तो था था हम पहले लिखे लेंगे 12 ये पास्ट जो रेशियो दे रखा है कि तो रेशियो थिरी और 12 अब मतलब कि प्रिजेंट में अब यह दिहान अगला यहां चाहां तक हमें 12 साल का डिफरेंज पढ़िया प्रिजें 6 अब देखिए यहां दिहन देने वाली बात है यहां से यहां तक पहुंचने में 12 साल लगे यहां से यहां तक पहुंचने में 12 साल लगे यहाँ से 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 यहाँ स तो उसमें तीन चाहिश्यमियो की वैल्यु कितने साल के बराबर कितने यह के बेराबर की तो देखिए क्योंकि यहां से जाने में अनुपात में तीन रेश्यों का अंतर पर पढ़ ला है और साल में कितने अंतर का पढ़ ला है बारे साल का अंतर तो हम इसे यर्स बोल सकते हैं तीन रेषियो में 12 साल हो गए उसे लिए नीकाल लेते हैं okay युद्स के दम पाँ डुटर्बान ऑईू का अनुपात क्या होगा थेलेतु तो ब tattoo ऊपाँजी होगे तो ब्र Face का स 1955 अगशार है अध्यक्षाच Dir सब्सक्राइब कर दोनों को योग जोनने के बाद चोबाली सियर आई है या इसे अलग अलग भी निकाल सकते हैं अगर यह निकालना होता कि राम की यह राम की है और यह रहीम की है यह राम की अब इसमें यह निकालना होता कि कि राम की बरतमान आयू क्या होगी तो राम की बरतमान आयू क्या होगी चार पंजे बीस तो इसकी बीस आजाती और निकालना होता कि रहीम की बरतमान आयू क्या है तो चार चक चोबिस तो इसकी चोबिस हो जात 20 तो इस तरह के से दोनों को इनका योग निकालते तो कितना हुजाता तो इस तरह के से आप इसमें से को इसी वैलू निकाल सकते हैं इसकी भी निकाल सकते हैं बारे साल पहले की इसकी भी निकाल सकते हैं तो इसमें चार से गुणा करने के बाद उसका अंसर आ जाएगा तो इ बीशे दो गुना बड़ा है बारे बड़्स पहले एवीशे पांच गुना बड़ा था एक यह बरतमान आई निकाल लिए देखिए इसमें रेशियो लिख लेते हैं इनका रेशियो दूर दूर लिखेंगे अई बता देते हैं कि पहले लिखते हैं पास्ट का उसके बाद लि लाओ है इस से में अ 18 यह फैले यह बंटसव लिए यह पांच गुना बड़ा है ईक्रणा आई इसकरई से में इस से मैं बड़ा बारे वर्स फैक्रणव कहले सकते हैं बार्यपर्स अब कितना दो गुना बड़ा है मतल मीं इसने प्रेजर्ण दोग्ण पढ़ा है तो देखी पहले हमने इनका डिफरेंज देखा था पहले सवाल आपको दुबारा दिखा देता हूं एक बार यहां से दो में भी अगर नहीं है तो सब्सक्राद है लेकंगो किसे तो नहीं है और यहां से यह पहले जिखाए तो के एतो हम पहले इसी हम चार बनाने के लिए यहां पर चार से कुण करेंगे तो खुद था खुद बाइटिक ए डिफरेंश भरावर हो जाएगा तो हम उस् teeny सब्सक्राण करना करनी है इसाहर से कहunnा भत देखिए रहेगा पांच एक का नीचे वाला चार दुनी आट यह पास्ट का था कि यह प्रेजेंट का अ कि लिख जार अब करने कि यहां से यह तक में तीन लगे और यहां से यह तक में गश्च वही तीन रिशियो लगए और टाइम का कितना था बारे साल का पहले यह था वह इतना इंदीया था इसमीर था तो यह दिए रेसी यो कि नोबराबर के बारा य गाला और सो कििसके बफ़ेद्ट आयू मसलता प्रिजेंट में क्या है एक वर्तवाना आयू आठ रिशियो तो एक रिशियो के वहली चार है तो आठ रिशियो के वहली कितनी हो जाएगी चार गोना आठ चार अठे बत्तिस यह जो जानि इसका अंसर आई अब देखिए निकालने होती बीकी वर्तवाना आयू बारे साल पहरे निकालने के लिए चार चुक 16 तो 16 हो जाती इसकी 32 हो गई बारे साल पहरे निकालने तो इसमें चार से उना कर देते चार पंदे 20 इसकी हो जाती तो इस तरह के साब निकाल सकते हैं अब देखिए अगला सवाल देखते हैं सब सेम ऐसी सवाल होंगे इसमें बस देखिए अगला सवाल ये है ये बुक का सवाल है अच्छी बुक का सवाल है और अच्छा सवाल है देखिए सवाल है एक स्कूल में कुल छात्रों की संक्या 600 है लड़कों की ओसत उम्र 12 वर्स है और लड़कियों की ओसत उमर 11 वर्स है जबकि सभी छात्रों की ओसत उमर 11 वर लगाले थी, allegation की, देखियो, allegation में क्या होता है, कि दो value दे रखी होती है, दोनों को mix करने के बाद फिर एक value दे रखी होती है, तो जो भी ऐसे सवाल होते हैं, हम उसे allegation से बहुत असानी से कर सकते हैं, क्योंकि allegation जो बहुत हम, एक दम समझ में आ जाता है अब देखिए 12 वर्स यहां दे रखा है लड़कों की उसत उम्र और 11 वर्स लड़कों की उसत उम्र दोनों को मिला दिया जाता है फिर जो उसत उम्र आती है वह ग्यार वर्स नो महीने आती है तो इसे हम एलिगेशन से बहुत असानी से कर सकते हैं देखिए सवाल आप नोट कर लीजिए क्या सवाल है अब देखिए इसका सोलीशन देखते हैं अब देखिए सवाल में दे रखा था जो लड़के थे उनकी उसत उम्र किद्नी थी 12 वर्स और लड़कियों की इस ते ग्यार वर्स और दोनों को मिलाने के बाद जो सतुम्र थी वो कितनी थी ग्यारे वर्ट्स नो महिने ठीक है अब देखिए एलिकेस्टन में मैंने आपको बताया था कि यहां तो रेशियो इनका रेशियो निकलता है इन दोनों का डिफ्रेंस यहां लिखने दें कुछ नहीं सोचना है ज्यादा सीधी इनका डिफ्रेंस यहां लिखे लेंगे और इनक इनका डिफ्रेंस कितना है ग्यारे साल नो महिने है तो कितना बचा के बल नो महिने तो नो मन्त आ गया के बल और यहां पर कूर तीन मन्त क्योंकि तीन महीन और बच्चें एक साल में होने के लिए थे तो इंसकेगश की तो आए हो अनुऌद तो अनुट गल्स के निकालने हैं तो गल्स कितनी है एक कितने में से चार में से तो लड़कियों की संख्या 150 आइसा तो इस तरह किसे आप और भी एलिगेश्न के सवाल कर सकते हैं एलिगेशन दूसरे सवाल में हम लगा सकते हैं वेहे भाती है यह दोनों म्खें होने जो होता है उन दोनों का राइर्शुन निकाल लेक तो इसकित वाल हम आपसे सबस्काइब कर सकते हैं अगर आप से अभी नहीं आता है तो पहले मैं वीडियस त्ट डाल रखिये हुए तो बहां से भी आप पूरा इसका टोपिक देख सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको इस वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए जाकर आप लोजिस पॉइंट तो इस पर जाकर हमारा पेज लाइक की दिए और कोई भी डाउट के लिए कीजिए मैसेज कीजिए हमें थैंक्यू दोस्तों